बूर्णी स्टुटेंट्स वेलकम नवजीमन चलिजन अकाडमी अबर यूटूब चैनल इस नवजीमन करसाना तो फिफ्ट क्लास कर अपने 10 नमबर तक कोश्चन होगे थे हैं ना आज़र में करेंगे 11 नमबर कोश्चन लेसन अपना फिर्स जल है अबी कोश्चन नमबर 11 त मतलब for taking care of those children उन बच्चों की care देख बाल कौन करता है whose parents are not alive जिनके parents नहीं होते हैं ना the government has established school orphan hostel government के लिए क्या करती है मतलब school hostel बोलती है have a discussion with your teacher about the same इसी के बारे में आपने टीचर से concerned कीजिए इसका अंसर है for taking care of those children whose parents are not alive उन बच्चों की देखवाल करते हैं जिनके parents नहीं होते the government has established school orphan hostel for their arrangement basic need जो government है उनके लिए school open करवाती है अना आश्रम होते हैं या होस्टर होते हैं वहां पर इनकी basic need जो मूल भूद आश्रम होती है वो complete करती है and providing facility of food shelter and education उनके लिए facility provide करवाती है कि food बोजन की shelter रहने की and education शिक्षा की जो facilities है वो government उनको provide करवाती है okay यह है आपका 11 नमबर कोश्चिन ने सब्सक्राइब काव है अपने काव उसका जो बचड़ा होता है वो उसको कैसे पहचानती है कैसे रिकोनाइस करती है तो इसका अंसर होगा वाई सींग यह मैंने आपको छोटा के वादिया भी बड़ा भी लिख सकते हो यह काव रिकोन अपने को तो ममा देखके पहचान देती है ओके यह आपके त्री कोश्चन्स होगे आज इनको करके ग्रूप में सैंट कर देना ओके और इनको लर्ण भी करना है बिकोज यह आपके फर्स टैस्ट का स्लेबस रहेगा और वीडियो को लाइक, शेयर और सिस्क्राइब करना ना भूले ओके यह आपका हो गया थैंक्स